हेलो दोस्तों मेरा नाम है अरुन कुमार एक बार फिट से नीडेस्टेट यूटूब चनल में आपको स्वागत है आज हम लोग BBM के यू सेमेस्टर 2 जियोग्राफिय ओनर स्कॉर 4 का BBI इंपोर्टेंट अबजेक्टिव प्रस्ण देखने वाले हैं ठीक है तो अधी आप कि समूद्र की वलानता कितनी है तो समूद्र की वह सत्क्रण तो इसका अंसर हो कि तो एक पंचास से असी किलो मिटर एक तो आप इसे नौट करके रख लिए यह BBI São एक जाम में हर-बर आता तो अगला कोच्छन है हमारा अस्पेन वा फ्रांस में बहने वाली थंडी अस्थानी पाउन को क्या कहा जाता है तो मिस्ट्रल तो आप इसे नोट करके रख लीजे अगले प्रश्ण के और हम लोग चलते हैं अगला प्रश्ण हमारा वायू की गती को किसी मा पा जाता है तो खुर्ण मैं जयंगे और हम रहे हैं वायू मड़ल में मनल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गेस पाई जाती है सबसे अधिक मातरा में कौन सी गेस पाई जाती है तो इसका अंसर हो जाएगा नाइट्रोजन 78% ठीक है नाइट्रोजन 78% चलते अगले परश्ण की ओर हम लोग अगला परश्ण है हमारा छोब मंडल की ओसत उचाई कितनी है तो 13 किलोमेटर ठीक है जो छोब मंडल की ओसत उचाई हुआ है 13 किलोमेटर और यह धुर्वो में जाकर 8 किलोमेटर हो जाती ठीक है छोब मंडल की ओसत उचाई धुर्वो में 8 किलोमेटर हो जाती है तो चलते हैं अगली प्रश्ण की ओर हम लोग अगला प्रश्ण हमारा और जन परत किस मंडल में पाई जाती है तो इसका अंसर हो जाएगा समताप मंडल ठीक है और अधी इंगलीज में दिया हुआ रहे अस्टेटो स्फेयर तो इसी पर टिकल लगा दीजेगा ठीक है तो दोनों में कोई एक रहे तो इस पर टिकल लगा दीजेगा अगला प्रश्ण हमारा छोब मंडल में कितने उचाई पर एक डिग्री सेलसेज तापमान कम हो जाती है तो 165 मीटर की उचाई पर छोब मंडल में शोब मंडल में 606 मिटर की उचाई पर एक डिग्री सेलसेज तापमान कम हो जाता है तो चलते हैं पर हम लोग अगली प्रश्ण की ओर अगला प्रश्ण है हमारा अगला प्रश्ण हम लग देखते हैं अगला प्रश्ण है जोर भाटा की उत्पती कैसे होती है तो इसका अंसर हो जाएगा सूरी तथा चंदर्मा की आकर्शन सक्ति के कारण ठीक है जोर भाटा की उत्पती सूरी तथा चंदर्मा की आकर्शन सक्ति के कारण होता है तो अब इसे नोट करके रख लिजी अगला प्रश्ण हम लोग देखते हैं अगला प्रश्ण हमारा परवाल क्या है तो इसका अंसर हो जाएगा एक समुदरी जीव ठीक है परवाल क्या है तो इसका अंसर हो जाएगा एक समुदरी जीव चलते हैं हम लोग अगले प्रश्ण क सभी खुर्णन दिया हुआ रहे गां थो इसमें सभी टीट लगाद में लाग चलते हैं scholar देखते है अगला प्र slides करता है ठीक थामतरी तरंगों को कौन पर भावित करता तो एक्जाम में पक आच्छे से साथ कोचन इसी से भीड़ जाएगा ठीक है तो वीडियो अच्छा लगाउते हैं कि प्यारा सा लाइक कर दीजिए और चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो मिलते हैं ने इस्ट वीडियो में तब तके लिए धन्यवाद